नमस्कार, मैं हूं Manmohan_Bhatt. नैनीताल हाई कोर्ट से पिछले दो तीन दिन में दो तीन ऐसी खबरें आई हैं जिसने कहीं ना कहीं राज्य सरकार को थोड़ा सा परेशान जरूर किया है। वैसे राज्य सरकार आमतौर पर परेशान बहुत ज्यादा नहीं होती कोर्ट के फैसले के बाद, खास तौर पर वो उसका कोई समाधान जरूर निकाल लेती है। कई बार कोर्ट का सम्मान करना होता है इसलिए उसकी बात मान ली जाती है और कई बार कोर्ट के फैसले के खिलाफ उच्च अदालत में या नैनीताल हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की जाती है। मैं आज दो ऐसे मुद्दों की बात कर रहा हूं जो दो तीन दिन में यहां पर आए हैं, देहरादून में आए हैं नैनीताल की तरफ से। पहला मामला है भर्ती घोटाले से संदर्भित। भर्ती घोटाले की दो अलग-अलग जांचें चल रही हैं। एक तरफ एसआईटी जांच कर रही है, दूसरी तरफ एसटीएफ जांच कर रही है। चाहे वो लोक सेवा आयोग में पर, पर्चा लीक हुआ हो, चाहे वो Uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में गड़बड़ियों का मामला हो, दोनों की जांचें चल रही हैं। राज्य सरकार ने एक कदम आगे बढ़ाया था और दोनों जांचों की निगरानी के लिए नैनीताल हाई कोर्ट के सिटिंग जज से आग्रह किया था। इसके लिए बाकायदा राज्य सरकार की तरफ से एक चिट्ठी हाई कोर्ट को भेजी गई थी और उसमें आग्रह किया गया था अगर ये दोनों जांचों की निगरानी नैनीताल हाई कोर्ट कर ले तो पूरे प्रदेश भर की जनता को या आंदोलन कर रहे युवाओं को जांच पर भरोसा थोड़ा ज्यादा हो सकता है। सब लोग ये मानकर चल रहे थे कि नैनीताल हाई कोर्ट जांच की निगरानी कर ही लेगा, लेकिन नैनीताल हाई कोर्ट ने जांच की निगरानी करने से साफ इनकार कर दिया है। अब नैनीताल हाई कोर्ट ने यह इनकार क्यों किया है इस बारे में तो कोई स्पष्ट जानकारी नहीं है, लेकिन राज्य सरकार के सामने अब एक बार फिर से प्रश्न खड़ा हो गया है कि वो अब जांच की निगरानी के लिए किसे नियुक्त करना चाहेंगे। मैंने पहले भी बताया कि एक जांच एसटीएफ कर रही है, एक जांच एसआईटी कर रही है। राज्य सरकार के ऊपर दबाव बनाने की कोशिश विपक्ष की तरफ से और आंदोलन कर रहे युवाओं की तरफ से था कि वो पूरे मामले की जांच सीबीआई से कराए, लेकिन राज्य सरकार ने नैनीताल हाई कोर्ट की निगरानी में जांच करने की बात कही थी। और इसका एक कारण और भी है, एक और जांच चल रही है जो छात्रवृत्ति घोटाला है, इसका भी सीधा संबंध छात्रों के भविष्य से ही जोड़कर देखा जा रहा है। वो मामला नैनीताल हाई कोर्ट के सामने है और नैनीताल हाई कोर्ट की निगरानी में ही उस पर जांच हो रही है।
लेकिन नैनीताल हाई कोर्ट ने भर्ती घोटाले में किसी भी जांच से इनकार कर दिया है। अब राज्य सरकार के सामने एक नया प्रश्न है कि वो किस दिशा में आगे बढ़ेगी। दूसरा एक और महत्वपूर्ण प्रकरण है एक विभाग के मुखिया की नियुक्ति को लेकर। राजीव भर्तरी और विनोद सिंघल दोनों एक ही पद पर हैं, दोनों का रिटायरमेंट इसी महीने 30 अप्रैल को होना है। विनोद कुमार सिंघल को राज्य सरकार ने हॉफ के पद पर नियुक्त किया है। हॉफ मतलब हेड ऑफ फॉरेस्ट फोर्स, और राजीव भर्तरी को बायोडायवर्सिटी बोर्ड के प्रमुख की जिम्मेदारी दी गई थी। लेकिन राजीव भर्तरी पहुंच गए थे पहले कैट में राज्य सरकार के आदेश को चुनौती देने के लिए, और कैट ने राजीव भर्तरी के पक्ष में फैसला सुनाया था। लेकिन राज्य सरकार ने कैट के आदेश को नहीं माना, उसके खिलाफ विनोद सिंघल साहब भी कैट में पहुंच गए थे, उनकी अपील को खारिज कर दिया गया था। राजीव भर्तरी को जब राज्य सरकार ने वन विभाग के प्रमुख के पद पर नियुक्त नहीं किया तो राजीव भर्तरी नैनीताल हाई कोर्ट में पहुंच गए और नैनीताल हाई कोर्ट में उन्होंने अपने पक्ष को रखा और कहा कि उनके साथ अन्याय हुआ है और राजनीति के कारण उन्हें वो पद नहीं मिला जिस पर उनकी पहले तैनाती की गई थी। वैसे यहां पर एक बड़ी सामान्य सी बातचीत सरकारी सिस्टम में होती है कि किसी भी महत्वपूर्ण पद पर किसी व्यक्ति को जब बैठाया जाता है तो वो राजनीति से ही प्रेरित होता है। अगर हम मुख्य सचिव की बात करें, अगर हम राज्य के डीजीपी की बात करें, अगर वन विभाग के प्रमुख की बात करें या और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं उनके प्रमुख की बात करें, तो कहीं ना कहीं वो पद ऐसे होते हैं जो राजनीतिक व्यक्तियों के, मंत्रियों के, मुख्यमंत्रियों के पसंदीदा व्यक्ति को ही मिलता है। उसकी कार्यशैली तो उसमें होती ही है, विभाग का अनुभव तो होता ही है, लेकिन एक जो उसमें तथ्य ये होता है कि राजनीतिक व्यक्ति या मुख्यमंत्री या मंत्री का कम से कम उस पर भरोसा हो। तो ऐसा लगता था कि सरकार का राजीव भर्तरी पर भरोसा नहीं था, विनोद कुमार सिंघल पर भरोसा था, लेकिन अब राजीव भर्तरी कोर्ट से आदेश लेकर आ गए हैं। अब राज्य सरकार के सामने संकट नहीं है, वो इस फैसले को कई तरीके से चुनौती दे भी सकती है, लेकिन यह पता चलता है कि नैनीताल हाई कोर्ट राज्य सरकार को किस तरीके से निर्देशित करता है। राज्य सरकार, मैंने पहले भी कहा था कि बहुत जल्दी परेशान नहीं होती कोई भी सरकार, कोर्ट के फैसले का सम्मान करना होता है और कई बार कोर्ट के फैसले को चुनौती देनी होती है। राज्य सरकार के निवेदन को नैनीताल हाई कोर्ट ने स्वीकार नहीं किया भर्ती की जांच की निगरानी के लिए, और राज्य सरकार के एक अधिकारी को वन विभाग के प्रमुख के पद पर नियुक्त करने के फैसले को नैनीताल हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है। देखना यह है आने वाले समय में नैनीताल हाई कोर्ट और ऐसे कितने फैसले देता है जिससे राज्य सरकार थोड़ा सा बैकफुट पर आती है। और यह देखना काफी महत्वपूर्ण है कि राज्य सरकार नैनीताल हाई कोर्ट के दिए गए फैसलों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जब जाती है तो वहां से उसे किस तरीके से राहत मिलती हुई नजर आती है। साथियों, अभी के लिए फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए। नमस्कार।